So hello guys, welcome back to my YouTube channel Varsity Maths. देखिए गाइस, आज से हम chapter 4 Quadratic Equation का वीडियो सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। उससे पहले हमारे एमपी बोर्ड एग्ज़ाम में बहुत बड़ा चेंजेस आया है। जैसा कि आपको सभी को पता होगा कि हमारा जो अब एमपी बोर्ड का एग्ज़ाम पैटर्न है वो क्या हो गया है, सीबीएसई पैटर्न में चेंज कर दिया गया है। ओके, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि बहुत सारी नकल वकल की जो प्रक्रिया है वो हो रही थी। ओके, तो इन सबको लेकर बहुत बड़ा चेंजेस लाया गया है। ओके, तो अभी तक हमारा जो एमपी बोर्ड का सिलेबस था वो क्या था, उसमें हम लोगों को मैक्सिमम थर्टी मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आया करते थे। ओके, जिसमें fill in the blanks, true false, match the column और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ऐसे रहते थे। और इसकी वजह से क्या होता था कि एमपी बोर्ड में अ, इसको नकल का सिस्टम बना दिया गया कि अ, कुछ बच्चे क्या करते थे, इसमें नकल बहुत ज़्यादा करते थे। ओके, इसी को चेंज करके अब सीबीएसई पैटर्न में ला दिया गया है। तो सीबीएसई पैटर्न का कुछ ऐसा फंडा है कि अब आप लोगों को एमसीक्यू नहीं आएगा। ओके, एमसीक्यू की जगह पे क्या आएगा, फिल इन द ब्लैंक्स आएगा। फिल इन द ब्लैंक्स आएगा आप लोगों को, और उसके साथ साथ ऑब्जेक्टिव में ट्रू फॉल्स आएगा। ओके, ट्रू फॉल्स और वन वर्ड, तो ये तीन ऑब्जेक्टिव आप लोगों के रहेंगे। ओके, और इसके बाद बात किया जाए आप लोगों का क्वेश्चन आंसर की, तो आप लोगों को लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएंगे और इनका भी जो मार्क मार्किंग स्कीम है वो रहेगी चार मार्क्स की। पाँच और छः मार्क्स का ऐसा नहीं कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है तो आप लोगों को पाँच या छः मार्क्स का आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप लोगों को इसमें भी सिर्फ चार मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। ओके, मतलब मैक्सिमम चार मार्क्स के क्वेश्चन कंटेन करेगा आपका पेपर। ओके, तो आप लोगों को याद रखना है कि अब आप लोगों का पैटर्न में चेंजेस आ गया है, सीबीएसई पैटर्न हो गया है, तो आपका क्वेश्चन की भी डिफिकल्टी लेवल और पूछने का जो तरीका रहेगा उसमें भी बहुत चेंजेस आएगा। ओके, मतलब कि अब आप लोगों को फिल इन द ब्लैंक्स आएगा तो उसके हिसाब से आपको प्रिपेयर होना है। और मैंने आप लोगों के लिए ये सीरीज़ को स्टार्ट किया है। ओके, तो इस सीरीज़ में मैं हर वो क्वेश्चन को कंटेन करूंगा जो आप लोगों का पूछ सकता है, क्योंकि I am also a CBSE student. Okay, हमने भी सीबीएसई से ही बचपन में पढ़ाई किया है। ओके, और हम सीबीएसई के स्टूडेंट हैं, तो हमको पता है कि क्या-क्या आ सकता है, किस टाइप से आ सकता है। तो मैं वैसे ही आप लोगों को प्रिपेयर कराते रहूँगा। आप लोगों को बस वीडियो को अच्छे से देखना है और उसको फॉलो करना है। ओके, आई होप आप लोग समझ पाएंगे। और आज से हम लोग इस वीडियो सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं, तो आप लोग इसमें बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को देखिए। डाउट आते हैं तो कमेंट कीजिए, जिससे क्या होगा कि मैं उसको प्रॉब्लम को आप लोगों के लिए सॉल्व कर सकूं। ओके, तो आप लोगों को अब एमपी बोर्ड के पैटर्न को सीबीएसई पे पढ़ना है, ठीक है, सीबीएसई पैटर्न में पढ़ना है और एग्जामिनेशन के लिए वैसे ही प्रिपेयर होना है। Okay, so all the best for your न्यू चेंजेस। ओके, तो स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। आप लोगों को अच्छे से देखना है इसको। आप लोगों को कोई भी डाउट है कि एमपी बोर्ड और सीबीएसई के पैटर्न में क्या चेंजेस है, तो ये बस ये याद रख लो कि अब आप लोगों को सिर्फ क्या आएगा, फिल इन द ब्लैंक्स आएगा, ट्रू फॉल्स आएगा और वन वर्ड आएगा और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएंगे, जो कि चार मार्क्स का मैक्सिमम रहेगा। ओके, ठीक है, अब चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को पता होगा कि हम लोगों ने पॉलिनोमियल जो चैप्टर को पहले कवर किया है, चैप्टर नंबर टू पॉलिनोमियल्स, उसमें आप लोगों ने पढ़ा था पॉलिनोमियल के बारे में कि पॉलिनोमियल के टाइप्स कैसे होते हैं। जैसे एक लीनियर पॉलिनोमियल था, दूसरा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था और तीसरा क्या था, क्यूबिक पॉलिनोमियल। इस टाइप से आप लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। तो आप लोगों को पता होगा कि अगर हम थोड़ा सा रिवाइज करें तो कि अगर हम लोग लीनियर पॉलिनोमियल की बात करें, ठीक है, तो लीनियर पॉलिनोमियल का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या पढ़ा था आपने, ए एक्स प्लस बी, और उसी के जगह हमने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दूसरी नंबर पे, दूसरे नंबर पे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पढ़ा था। ओके, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को क्या बोलते थे आप, a x square plus b x plus c. Okay, ठीक। और उसके बाद तीसरा क्या पढ़ा था आप लोगों ने, cubic polynomial. Okay, cubic polynomial, ठीक है। तो इसका भी कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म जैसे मैं हम बना लेते हैं कि a x square b x plus c x plus d, कुछ इस तरह से, ठीक है। तो हम लोगों को अब इनमें से आगे बढ़ते हुए अब हमने नया चैप्टर का नाम क्या लिया है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और इक्वेशन में ज़्यादा चेंजेस नहीं है। चेंजेस सिर्फ क्या है, देखिए अगर हमने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को लिखा है तो वो क्या लिखेंगे, a x square plus b x plus c. पर अगर हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करें तो आप लोगों को पता रहना चाहिए कि कभी भी क्वाड्रेटिक कोई भी इक्वेशन को किसके इक्वल में रखा जाता है, जीरो के इक्वल में रखा जाता है। मतलब अभी अगर हम इसका स्टैंडर्ड फॉर्म पूछें तो वो क्या होता है, a x square plus b x plus c equals to zero. तो सबसे बड़ा डिफरेंस क्या है पॉलिनोमियल में और इक्वेशन में, कि पॉलिनोमियल में इक्वल में ज़ीरो नहीं होता है और यहाँ पर इक्वल में ज़ीरो होता है। अब देखिए हम लोगों को सीबीएसई पैटर्न में पढ़ना है तो थोड़ा सा तो डीप लेना पड़ेगा। ओके, तो सबसे पहले देखिए अगर हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करते हैं तो देखो कभी भी यहाँ पर सेम वेरिएबल चलना चाहिए। अगर आपने एक्स वेरिएबल लिया है तो एक्स वेरिएबल इधर भी चलना चाहिए और इधर भी, ठीक है। क्यों ऐसा चलना चाहिए, क्योंकि कई बच्चे होते हैं ना कि कई बार क्या करते हैं कि उनको स्टैंडर्ड फॉर्म पूछा जाता है तो इधर तो ए एक्स स्क्वायर बता देते हैं, इधर बी वाई कर देते हैं। तो नहीं, हम लोग यहाँ पर पेयर ऑफ लीनियर के इक्वेशन वो जो लीनियर इक्वेशन का फॉर्म होता है ना वो नहीं पढ़ रहे हैं, अभी हम लोग पढ़ रहे हैं Quadratic Equation. ओके, तो इसमें आप लोगों को देखना है कि कभी भी वेरिएबल सेम रहे। चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं ए वाई का square plus B Y plus C, ये भी है, क्योंकि ये देखो ये भी सेम है ना। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर एक्स ही रहना चाहिए, पर यहाँ पर जो भी रहे वो वेरिएबल सेम रहना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग इसको भी क्या बोल सकते हैं, Quadratic Equation. अब देखो यहाँ पर जो ए बी और सी है, यहाँ ए बी और सी जो है ये सब क्या है, रियल नंबर्स होना चाहिए। क्या होना चाहिए, रियल नंबर्स होना चाहिए। और एक बात याद रख लो कि कभी भी ए जीरो नहीं होना चाहिए, ए क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं होना चाहिए। मैं जो जो पॉइंट बता रहा हूँ उसको अच्छे से समझो, ठीक है। यहाँ पर ए कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, बी हो जाए चलेगा, सी हो जाए चलेगा, पर ए कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अगर ए जीरो हो गया तो वो Quadratic Equation का फॉर्म नहीं कहला सकता। क्यों नहीं कहला सकता? अब एक बात बताओ, मैंने बोला जैसे ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म है A X square plus B X plus C equals to zero. मैंने बोला कि ए की वैल्यू जीरो रख दो, तो ये zero x square plus B x plus C, ये तो पूरी टर्म जीरो हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचा, बी एक्स प्लस सी, ये तो सीधा सीधा लीनियर पॉलिनोमियल लीनियर इक्वेशन बन गया है कि नहीं, लीनियर इक्वेशन बन गया ना। तो इसीलिए ए का जीरो होना मतलब कि पॉलिनो इक्वेशन में चेंजेस ला लेना, ठीक है। अगर ये जीरो हो जाए, ये जीरो हो जाए, ये चल जाएगा, ओके, ठीक है। तो Quadratic Equation ये समझ लेना है। और Quadratic Equation का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है, B A X square plus B x plus C, okay. तो चलिए अब हम लोगों को देखो, अब हमारे यहाँ पर सिलेबस में हम लोगों को क्वेश्चन क्या करना है, जैसे कि कुछ टर्म्स दी रहेंगी उसमें से हम लोगों को चेक करना है कि ये आप लोगों का स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे कि चलिए हम लोग एक दो क्वेश्चन लेते हैं और उससे चेक करते हैं। तो जैसे कि ये एक एग्जांपल है, इसमें बोला है कि check whether the following are quadratic equation. आप लोगों को इसी तरह से क्वेश्चन दिया रहेगा और आप लोगों को इसको सिंप्लीफाई करना है, इसको सही तरीके से सॉल्व करना है और ये चेक करना है कि ये जो क्वेश्चन है ये क्या एक Quadratic Equation के स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो करता है। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। हम लोग देखते हैं जैसे कि ये क्या है, एक्स स्क्वायर, यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं वी हैव, ठीक है, x square minus two x, और इसको क्या लिखते हैं, minus two three minus x, जैसा जो दिया है उसको वैसा का वैसा लिख लो, ठीक है। अब देखो, अब हम लोग इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखो माइनस टू का मल्टीप्लाई जैसे ही थ्री से होता है तो माइनस का सिक्स बन जाता है, माइनस माइनस प्लस, और टू का मल्टीप्लाई एक्स से हुआ तो टू एक्स, ठीक है। अब देखो एक्स स्क्वायर और टू एक्स। अब देखो मैं आप लोगों को कुछ सिखाता हूँ। देखो मैंने कुछ बच्चों को यहाँ पर इसके आगे सॉल्व करने में तकलीफ जाती है, इस वजह से चलो एक नया तरीका बताया है, ठीक है। एक नया तरीका बनाया है जिसका नाम मैंने दिया है, नामकरण किया है, ठीक है। इस परिवार, इसका नाम है परिवार नियोजन कार्य, ठीक है। अब इसका मतलब समझिए क्या है, ठीक है। जैसे किसी बच्चे को समझ नहीं आता कि क्या करना है इसके आगे, तो आप लोगों को इसका मतलब परिवार नियोजन का कार्य का मतलब समझ लो। इसका मतलब क्या होता है कि जैसे आप समझ लो कि हमारे समाज में अलग-अलग फैमिली होती है, किसी की सरनेम कुछ होती है, किसी की सरनेम कुछ होती है, ठीक है, किसी की साहू होती है, किसी की जैसे मेरी सरनेम भगत है, ठीक है, ये अलग-अलग तरीके की सरनेम होती है। तो जैसे देखो एक सरनेम मान लो आपने है एक्स स्क्वायर, दूसरी सरनेम है यहाँ पर एक्स, और एक तीसरी होती है जिसकी कोई सरनेम ही नहीं होती, ठीक है। जैसे देखो, ठीक है, उसी कोई सरनेम ही नहीं होती। ये तीन फैमिली है, ठीक है, ये तीन फैमिली है। चलो अब क्या करना है, देखो सबसे पहले ये एक्स स्क्वायर की फैमिली वाला, एक्स स्क्वायर की फैमिली वाला इधर से गया क-, अ, घूमने और जाकर देखा कि क्या इसकी कोई फैमिली वाला इधर घूम रहा है। तो उसने देखा इधर से घूमते हुए आया और देखा कि क्या इधर मेरी फैमिली वाला है, तो उसने देखा नहीं, ये तो गुमनाम फैमिली, इसकी तो कोई सरनेम ही नहीं है, इस-, ये एक्स फैमिली वाला है, ठीक है। उसने बोला नहीं है, चलो ठीक है, मैं आके बैठ जाता हूँ, ठीक है। अब उसके बाद माइनस टू एक्स वाला इधर गया ढूँढने, बोला कि मेरी फैमिली वाला कोई है क्या, तो ये इधर गया तो इसको देखा तो ये बोलता है अरे यार इसकी फैमिली तो मेरे से मैच नहीं करी क्योंकि इसकी तो कोई सरनेम ही नहीं, पर इसकी सरनेम देखा उसने कि हाँ इसकी सरनेम एक्स है, तो उसने बोला अरे तुम तो मेरी फैमिली के, और उसने क्या बोला चलो अब इधर चलो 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 जल्दी बोलो। तो ये क्या था, इधर प्लस था, तो इधर आया तो क्या हो गया, माइनस में हो गया, ठीक है, ये माइनस का टू एक्स। अब इधर कोई फैमिली वाले थे ही नहीं, तो इसने क्या सोचा कि चलो इन्हीं के पास जाके बैठ जाता हूँ, तो ये माइनस में था तो इधर आके क्या हो गया प्लस में, तो ये हो गया जीरो, ठीक है। आप समझना एक्स स्क्वायर जैसे का वैसा minus minus plus plus, sorry minus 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 पर ये हो जाएंगे प्लस, और ये प्लस का सिक्स, ठीक है, इक्वल जीरो। अब एक बात बताओ, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है? कर तो रहा है ना। देखो ये एक्स स्क्वायर दिख रहा है, मतलब देखो highest power of the variable जो है वो टू है, और ये टू मिल गया मतलब कि ये स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, it is in the form of, it is in the form of a x square plus b x plus c, ठीक है, a x square plus b x plus c equals to zero, ठीक है। और ये इस को फॉलो कर रहा है, मतलब क्या हो गया, ये क्या होगा, therefore,
therefore the given equation is,
the given equation is a quadratic equation, है कि नहीं, Quadratic Equation है ना, Quadratic Equation, ठीक है। अभी एक दो एग्जांपल लेने दो यार, टेंशन मतलब। अब सुनो, ठीक है, अब ये अगले एग्जांपल लेने से पहले कुछ, अ, मुझे फॉर्मूले आप लोगों से शेयर करना, ठीक है। आप लोगों को पता होगा एक फार्मूला होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जिसको क्या बोलते हैं, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी। ये सारे फार्मूले का भी यूज़ होगा। दूसरा फार्मूला क्या होता है, क्या होता है दूसरा फार्मूला, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, जिसको क्या बोलते हैं, ए का स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B. कुछ चेंज नहीं आता, बस यहाँ पर से माइनस हो जाता है। और एक दो फार्मूले हैं जैसे कि ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो इसको क्या लिखते हैं, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ठीक है। ये फार्मूला एक हो गया। और कौन सा फार्मूला होता है, एक फार्मूला होता है ए प्लस बी का होल क्यूब, जिसको क्या बोलते हैं, ए का क्यूब प्लस बी का cube plus three A square B या फिर थ्री ए बी स्क्वायर। मतलब देखो क्या मैंने बोला, पहले एक बार इसका क्यूब करो, एक बार इसका क्यूब, ये लिख दिए। उसके बाद ये थ्री के साथ एक बार ए का स्क्वायर करके बी को लिखो, एक बार थ्री के साथ ए को जैसे का वैसा रख के बी का स्क्वायर करके लिख दो। और इसका एक फार्मूला होता है जिसको क्या बोलते हैं, A cube plus B cube plus three A B और ए प्लस बी, ठीक है। अब उसके बाद एक और फार्मूला होता है इसमें जिसको बोलते हैं ए माइनस बी का होल क्यूब, जिसको क्या होता है, A cube minus B cube minus three A square B और लास्ट वाला जो बस क्या होता है, प्लस होता है थ्री ए बी स्क्वायर। और इसका दूसरा फार्मूला क्या होता है, A cube minus B cube minus three A B और ए माइनस बी, ठीक है। अब ये जो चार फार्मूले, पांच कितने फार्मूले हैं, ये सारे फार्मूले का यूज़ होने वाला है, ठीक है। अरे ध्यान से देखो, एक एक चीज़ समझ आएगी, ठीक है। अभी बहुत सारे क्वेश्चन कवर करेंगे हम। चलो अब इसको देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले जो दिया है उसको लिख लो, ठीक है। वी हैव, अब क्या दिया है अपने पास, x माइनस टू का square plus one is equals to two x minus three. अब भैया आप देख रहे होगे कि ये किस फॉर्म में है, a माइनस बी का होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी के फॉर्म में है। और आप लोगों को पता है कि इसको क्या लिखते हैं, a माइनस बी का होल स्क्वायर की आइडेंटिटी को ए स्क्वायर प्लस बी का square minus two A B. तो हम लोग इसको इसके इस फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है, इस फॉर्म में। तो सबसे पहले देखो, ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, तो ये हो गया प्लस का टू का स्क्वायर होता है फोर, माइनस का माइनस टू का टू, ए की जगह क्या है एक्स है तो एक्स, और बी की जगह क्या है टू है, ठीक है, लिख दिए टू एक्स टू, और ये प्लस वन का plus one is equals to two x minus three. अब ये है x square plus four minus two two ज़ा फोर एक्स प्लस क्या है, one is equals to two x minus three. अब थोड़ी देर पहले मैंने क्या बोला था, मैंने एक तरीका बताया हूँ, परिवार नियोजन कार्य, ठीक है। परिवार नियोजन कार्य मतलब परिवार को ढूंढो, ठीक है। ये गया एक्स स्क्वायर, इधर आ जाके ढूंढा, कोई है इसके परिवार वाला? नहीं है, इसलिए इसने आके चुपचाप बैठ गया। देखो भैया, जिसको बनता है तरीका कि हमको किसको बुलाना है और सर क्या बता रहे हैं, ये क्या तरीका है, तो ये अपने पास रखो, ओके, क्योंकि सबका लेवल सेम नहीं होता, ठीक है। इसलिए मैं बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो बेसिक से एडवांस बनने के लिए बहुत कुछ सीखना होता है, ओके। तो चुपचाप जो मैं बता रहा हूँ उसको फॉलो करो, ठीक है। तो देखो एक्स स्क्वायर वाला गया, इधर कोई फैमिली मिली? नहीं मिली। अब क्या हुआ, ये फोर वाला गया, तो फोर वाला देखता है सबसे पहले तो इधर ही इसकी फैमिली वाला है, तो चलो ठीक है, मैं बोल, ये खुश हो गया, बोलता है चलो ठीक है फाइव वाला बन गया मैं। अब ये फाइव मिलके गया इधर, बोलता है कि है क्या कोई फैमिली, तो ये तो एक्स की फैमिली नहीं, नहीं ये काम नहीं आएगी। तो फिर क्या बोलता है, अरे ये तो फैमिली, अब फिर ये माइनस में है, तो हमेशा याद रखना जो साइन है उसका अपोजिट साइन लेके आएगा इधर ये, ठीक है। तो ये माइनस है तो इधर आके क्या बन जाएगा, प्लस का थ्री बन गया, ओके ठीक है। अब ये माइनस फोर एक्स वाला ये बोलता है चलो मैं ढूंढ के आता हूँ, तू तो आ गया, ठीक है। मैं ये गया माइनस फोर एक्स वाला इधर गया और ढूंढ के आया, तो ये मिल गया इसको, सामने से मिल गया, अरे भैया कैसा, आ जाओ आ जाओ, चलो ठीक है। इसको उठा के लेके आया, इसने इधर आ गया, ये जैसे ही उठा के लाया तो प्लस में था तो इधर आके माइनस हो गया और इक्वल में क्या लग गया, जीरो लग गया। अब देखो एक्स स्क्वायर अकेला है, ये दोनों सेम फैमिली के हैं, ये दोनों क्या होगा ऐड होगा, ये दोनों भी सेम फैमिली के हैं, तो इनका देखो फैमिली के हट के कोई भी काम नहीं होगा, ठीक है। जो भी प्रोसेस होगी फैमिली के अंदर पे होगी, कोई भी काम बाहर नहीं होगा, समझ रहे हो ना, हम्म ठीक है। तो सब अपनी फैमिली के साथ जो भी तुम्हारा प्रोग्राम है वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखो इनका प्रोग्राम अपनी फैमिली से होगा, तो माइनस माइनस माइनस, और इस फोर और टू कितना होता है सिक्स एक्स इक्वल जीरो। इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स प्लस एट, क्या ये स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है? यस, स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है। तो क्या लिख सकते हैं, it is of the form, it is of the form of a x square plus b x plus c equals to zero. और ये ऐसा है इसीलिए ये क्या है, therefore the given equation, the given equation is a quadratic equation. Okay, क्या है ये, एक Quadratic Equation, ठीक है। ऐसा ही करना है पेपर में, अब सीबीएसई हो जाए आईएससी हो, कुछ भी हो, अपने को जो हम लोग पढ़ रहे हैं बस उसको फॉलो करना है, ओके ठीक है। चलो और एक दो क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। जैसे मान लो कि मैं एक और एग्जांपल लेता हूँ, ये सी नंबर का एग्जांपल लेते हैं, चलो थोड़ा सा टफ एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। जैसे कि ये है एक्स प्लस टू का cube, okay, is equals to two x x square minus का वन, ठीक है। तो सबसे पहले बाबा अपने को करना क्या है, सबसे पहले वी है, देखो हमारे पास जो दिया है उसको लिख लेते हैं, क्या है, एक्स प्लस टू का whole cube is equals to two x और एक्स स्क्वायर माइनस का वन, ठीक है। अब सबसे पहले क्या लगाएंगे यहाँ पे हम लोग, कौन सी आइडेंटिटी लगाएंगे बबुआ, यहाँ लगाएंगे हम लोग ए प्लस बी का होल क्यूब आइडेंटिटी। तो वो आइडेंटिटी क्या होती है, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. आप चाहें तो सेकंड वाली आइडेंटिटी भी लगा सकते हैं, ओके। तो हम लोग क्या करेंगे, इस पे आइडेंटिटी लगाए। तो सबसे पहले ए का क्यूब मतलब एक्स का क्यूब, सो, ठीक है। अब बी का क्यूब मतलब टू का क्यूब, टू का क्यूब क्या होता है, टू का क्यूब होता है एट, ठीक है। टू का क्यूब बाबा, ये टू का क्यूब मतलब क्या होता है, two cross two cross two, ठीक है। तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट। एकदम बेसिक से पढ़ा रहा हूँ यार, जिसको कुछ समझ भी नहीं आया होगा ना अभी तक क्लास में अपनी, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर आके सीख सकता है, ठीक है। तो ये हो गया एट। अब उसके बाद थ्री जैसे का वैसा, ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर, ओके, और बी मतलब टू, तो ये हो गया टू प्लस थ्री का थ्री, ए की वैल्यू क्या है, एक्स है, और बी का स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर, और टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है, पता है आप लोग को। अब चलो इसको देखो, इधर क्या है, जब टू एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर से होगा, टू एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर से होगा, ठीक है, और टू एक्स का मल्टीप्लाई वन से होगा। बहुत बेसिक तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है, ठीक। अब देखो ये हो गया एक्स क्यूब जैसे का वैसा, अब देखो ये प्लस का एट, अब देखो थ्री टू जा सिक्स, तो ये सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, और ये क्या बन जाएगा, फोर थ्री जा twelve, twelve x is equals to ये क्या बनेगा, एक्स और एक्स तीन एक्स हो गए, तो एक्स का cube two x cube minus two x. अब देखो यहाँ पर फैमिली का काम बड़ा आएगा, ठीक है, कैसे काम आएगा देखो, एक्स क्यूब वाला गया और ढूंढा इधर फैमिली है कोई, ये देखो इसकी फैमिली सामने ही बैठी थी, बोलती चलो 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 जल्दी चलो जल्दी, ठीक है, ये आ गए, ठीक है, ये प्लस में थी तो बेचारी इधर आके क्या हो गई, माइनस हो गई, ठीक है। अब सुनो, एट वाला गया, एट वाला गया, बहुत जोश से गया, बोलता है चलो ढूंढ के लाता हूँ मैं, पहले तो जहाँ पर था वहीं लिख देते हैं उसको ना। अब इधर गया, जाके गया, कुछ नहीं मिला, आके बैठ गया। अब ये सिक्स एक्स स्क्वायर वाला निकला, बोलता है चल अब मैं ढूंढ के लाता हूँ। सिक्स एक्स स्क्वायर वाला भी बहुत होशियारी मार के गया, पर कोई नहीं मिला तो चुपचाप आके बैठ गया, ठीक है। उसके बाद फिर ट्वेल्व एक्स वाला गया, ट्वेल्व एक्स वाला गया, ढूंढा, इधर कोई मिला, हाँ मिल गया, ये देखो टू एक्स बैठा था, बोलता है चल भाई, हाँ ठीक है, माइनस में हो तो प्लस में कर दूंगा तेरे को, तू चल बस, तो ये प्लस में कर दिया और इक्वल में जीरो कर दिया, ठीक है, इक्वल में जीरो कर दिया। अब तुम देखो अपनी फैमिली फैमिली के साथ जो भी प्रोग्राम करना है वो करना है, दूसरे की फैमिली के साथ कोई प्रोग्राम नहीं चलेगा तुम्हारा, समझ रहे हो ना, ठीक है। अब देखो एक्स क्यूब का टू एक्स क्यूब से माइनस हो गया, मतलब तुम्हारे पास सपोज मान लो टू एक्स क्यूब है और मेरे पास एक्स क्यूब है, दोनों को घटाएंगे तो कितने क्यूब बचेंगे, तो एक एक्स क्यूब बचेगा, पर तुम्हारे पास माइनस वाले क्यूब थे इसलिए माइनस एक्स क्यूब, ठीक है। अब देखो आठ की कोई फैमिली नहीं है, बेचारा जैसे का वैसा। अब सिक्स एक्स स्क्वायर की भी कोई फैमिली नहीं है, चुपचाप जैसे का वैसा। ट्वेल्व एक्स में टू एक्स जोड़ोगे तो fourteen x equals to zero. देखो सामने ही तुम्हारा क्या है, क्यूब है, और इसकी highest power of the variable कितनी है, थ्री है। तो क्या ये इक्वेशन स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रहा है Quadratic Equation के? नहीं, नहीं कर रहा है तो क्या, so it is not in the form of, in the form of a x square plus b x plus c equals to zero. Therefore, therefore क्या, therefore the given equation, the given equation is a not a quadratic equation. Okay, ये Quadratic Equation नहीं हो सकती, साफ शब्दों में बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है। ऐसे ही सॉल्व करना है बाबू, ठीक है। एक दो क्वेश्चन और लेते हैं, ठीक है। मैं सारा ये वीडियो लेक्चर में सिर्फ यही कवर करेंगे, ठीक है। जो क्वेश्चन बोलो तुम, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन ऐसा वाला भी लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन है टू एक्स माइनस वन। देखो जब तुम लोग पढ़ते रहो और आप लोग कोई क्वेश्चन ना बने तो टेलीग्राम में तो नहीं, पर आप लोग क्या कर सकते हैं, जो वीडियो है उसी में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। सर की ये एक्सरसाइज का ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो मैं अगले वीडियो में उसको कवर करूँगा, ठीक है। ओके, अब देखो इसको देखते हैं, वी हैव, ठीक है, ओके वी हैव, ठीक है। क्या है अपने पास, टू एक्स माइनस का वन, एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस फाइव और एक्स माइनस वन, ठीक है। ओके, अब क्या करेंगे इसमें, आप लोगों को पता रहना चाहिए कि जब भी इस तरीके का काम होता है तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले पहला वाला जो मेंबर है इसके साथ इसका मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। और उसके बाद जब हो जाएगा तो दूसरे के साथ करना है। तो देखो जैसे कैसे हुआ, टू एक्स का मल्टीप्लाई मैंने इस एक्स के साथ किया तो वो क्या बन गया, टू एक्स का स्क्वायर। अब मैंने इस टू एक्स का मल्टीप्लाई थ्री के साथ किया तो ये माइनस का माइनस और थ्री टू जा सिक्स एक्स। ओके, इसका काम हो गया। अब देखो सेकंड वाला मेंबर भी बोलता है नहीं मेरा भी करवाओ मल्टीप्लाई, चलो ठीक है। ये माइनस वन भी फिर से एक्स से मल्टीप्लाई हुआ था तो ये माइनस का एक्स था, फिर ये माइनस वन माइनस थ्री के पास गया तो प्लस का थ्री बन गया, ठीक है। Okay, same to same process, x का मल्टीप्लाई पहले एक्स से करो तो एक्स स्क्वायर, फिर ये एक्स का मल्टीप्लाई वन से करो तो माइनस का एक्स। अब ये फाइव का मल्टीप्लाई से करोगे तो प्लस का फाइव एक्स और plus minus minus five one ज़ा फाइव, ठीक है। अब तो फैमिली बहुत बड़ी होगी बाबा, बहुत बहुत बड़ी हो गई, ठीक है। अब देखो ये टू एक्स स्क्वायर वाला बहुत पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं क्योंकि इधर ही फैमिली वाले थोड़े अलग अलग बैठे हुए हैं तो इनको भी थोड़ा सा संभालना पड़ेगा ना, ठीक है। इनको संभालना है तो क्या करना पड़ेगा, इसको मैनेज करना पड़ेगा। तो ये माइनस माइनस, ये माइनस का सेवन एक्स प्लस का थ्री, देखो is equals to x square minus plus minus, तो ये क्या हो गया प्लस का फोर एक्स, क्योंकि देखो बड़े नंबर के सामने क्या है प्लस है तो प्लस लगेगा ना। ओके ठीक, माइनस, ठीक है। अब देखो ये एक्स स्क्वायर वाला गया, टू एक्स स्क्वायर वाला गया, ये इसकी फैमिली की सरनेम क्या है, ठीक है, जैसे मेरा नाम ओजेस भगत, भगत क्या है सरनेम, वैसे यहाँ पे क्या है टू, इसकी सरनेम क्या है एक्स स्क्वायर, आधार कार्ड में भी इसकी सरनेम क्या है एक्स स्क्वायर, ठीक है। अभी आधार कार्ड लेके गया और ढूँढने गया, क्या ढूंढेगा, मेरे ब-, फैमिली वाला कौन है, तो इसकी फैमिली वाला ये मिल गया, ठीक है। अब ये कोई भी हो सकता है, उसकी पत्नी हो सकती है, उसके बच्चे हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये उसको कान पकड़ा और इधर खींच के ला लिया, ठीक है, प्लस में था तो ये रोते रोते माइनस हो गया, ठीक है। थोड़ा कुछ भी बना सकते हो यार, पढ़ा पढ़ते समय थोड़ा सा इंटरेस्ट लेना है, ठीक है। अब उसके बाद देखो ये माइनस का सेवन एक्स, अब क्या गया इधर ढूँढने गया, ये तो बहुत खुश था, ये भी इसको भी कान पकड़ा और बुला लिया, ये हो गया माइनस का फोर एक्स, ओके। ये प्लस थ्री जैसे कि वैसा, ये फिर उधर गया, ये तो ऑलरेडी रो रहा था, उसको चुप करा के ला लिया, तो ये प्लस हो गया, ये हो गया प्लस का फाइव इक्वल में जीरो। देखो अब टू एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर गया तो एक एक्स स्क्वायर बचेगा, साफ साफ इसी समझ आ गया कि ये Quadratic Equation है। माइनस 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 चार में ये हो गया इलेवन एक्स और ये प्लस का एट इक्वल्स टू
ज़ीरो। क्या लग रहा है आप लोग को, क्या लग रहा है?
ये है it is in the form of, it is of the form of, क्या form of, form of, form of बोलोगे, form of a x square plus b x plus c equals to zero. तो क्या लिखेंगे, therefore the given quadratic equation, quadratic, therefore the given equation is a quadratic equation, ठीक है, समझे या समझाएँ, ठीक है। Quadratic Equation देखो बाबू ऐसा है अब कि आप लोगों को, आप लोग की क्लास में क्या होता है ना कि मोस्ट ऑफ द केस में ऐसा ही होता है कि क्लास में एक दो क्वेश्चन करवा देते हैं और उसके बाद बाकी आप खुद कर लो, ऐसा बोल देते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन के लिए मेरा ये वीडियो आप लोग देखिए, यहाँ पे ऑलमोस्ट मैं सारे क्वेश्चन को कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आप लोगों को कहीं डाउट आता है, क्या होता है ना कि बच्चे को एक क्वेश्चन करवा दो और उसके बाद बोलो कि खुद से कर लो, तो उसमें थोड़ी डिफिकल्टी। हाँ ये होता है कि उनका प्रैक्टिस लेवल बढ़ता है, पर प्रैक्टिस लेवल कब बढ़ेगा, प्रैक्टिस लेवल बढ़ाने के लिए थोड़ा सा उसको बूस्ट करना पड़ेगा ना, उसको थोड़ी हेल्प करना पड़ेगा ना, ठीक है। तो हमको हेल्प करना है उसकी, तो इस वीडियो से हेल्प लीजिए आप। एक और नया क्वेश्चन, ओके चलो इसको अब आप लोग एकदम रॉकेट जैसे करो, ठीक है। ये देखो x cube minus four x square minus x plus का वन और ये एक्स माइनस टू का क्यूब। फटाक से देखो इसको समझ आ जाना चाहिए कि ये ए माइनस बी का होल क्यूब की आइडेंटिटी है, ठीक है। तो ये क्या लिखेंगे, ए का क्यूब माइनस बी का cube minus three a square b plus three a b square, okay ठीक है।
अब क्या करेंगे, इस साइड तो ऑलरेडी सिंप्लीफाइड है पूरा, ठीक है, तो इसको क्या लिखेंगे, four x square minus x plus का वन, ठीक है। अब देखो इसमें लगा ए का क्यूब मतलब एक्स का क्यूब। अरे भैया इतना एक एक टर्म को समझा रहा हूँ ना, एक एक चीज़ों को समझा रहा हूँ, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से समझो, ठीक है। क्या होता है ना, कई बच्चों को क्लास में पूछने में हेजिटेशन होता है, तो उनका सारे का डाउट मैं यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, एक एक छोटे से छोटे चीज़ को, ठीक है। देखो अब ये माइनस का माइनस लगाओ, बी का क्यूब मतलब कितना होता है, टू का क्यूब कितना होता है, एट, अब भी बताया था मैंने, ये माइनस का माइनस, अब ये थ्री का थ्री, ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर, इतना छोटी छोटी चीज़ लिख रहा हूँ। अब बी का बी मतलब टू, ठीक है, इसमें मल्टीप्लाई टू का करना है, प्लस थ्री जैसे का वैसा, ए की वैल्यू क्या है, एक्स है, तो ये मल्टीप्लाई एक्स, और बी का वैल्यू क्या है, टू, टू का स्क्वायर। अब देखो इधर, ठीक है, ये x cube minus four x square minus x plus one. अब इधर देखो ये एक्स का क्यूब जैसे का वैसा, माइनस एट जैसे का वैसा, थ्री टू जा सिक्स, तो ये सिक्स एक्स स्क्वायर, और ये थ्री और ये फोर, थ्री फोर जा ट्वेल्व एक्स, ठीक है। अब चलो फैमिली का काम स्टार्ट। ये अपनी फैमिली को ढूँढने गया, ये देखो मिल गई, मिल गई ना, बुलाया चला जाओ बोलता है, तो ये आ गई, ठीक है, ये आ गई, चुपचाप बैठ गए दोनों साथ में, ठीक है। अब उसके बाद ये माइनस फोर एक्स वाला बोलता है चलो मैं ढूँढने निकला, ठीक है। अब ये निकला गाड़ी लेके, ठीक है, रास्ते पे बहुत मोड़ आए, ठीक है। तो क्या हुआ, माइनस फोर एक्स स्क्वायर ढूंढा, इधर ये पड़ा था, इधर ही देखो इसका फैमिली वाला क्या कर रहा था बीचों बीच में लोगों के पता नहीं, तो इसको बोला चल तू चला फटाक से चला, ये माइनस में था तो इधर आके क्या बन गया, प्लस में बन गया सिक्स सिक्स एक्स स्क्वायर। अब ये माइनस एक्स वाले ने भी अपनी फैमिली को ढूंढ लिया, बोला कि चलो ये प्लस में है तो माइनस में, चलो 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 आ गया। अब ये प्लस वाला भी वन वाला भी बोलता है चल अपनी तो कोई फैमिली से नहीं है, चल जो भी था उठा, जो भी बचा है उसको उठा के ला लिया, उसकी सरनेम ही नहीं है बेचारा, ठीक है। अब देखो इसकी फैमिली वाला ये तो कट गए दोनों प्लस माइनस में थे तो, ठीक है। अब ये माइनस प्लस, अब बड़े नंबर सामने प्लस है, मतलब ये क्या हो गया टू एक्स का square, minus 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 का thirteen x plus one eight one nine हो गया इक्वल्स टू जीरो। साफ साफ दिख रहा है एक वेरिएबल का highest power of the variable क्या है, टू है, ठीक है, डिग्री टू है ना, तो इसको क्या लिख सकते हैं, it is of the form a x square plus b x plus c equals to zero, और इसीलिए देयरफॉर, ठीक है, the given equation is a quadratic quadratic equation. Almost सारे क्वेश्चन कवर कर रहा हूँ बाबा, ठीक है, अच्छे से देखो, ठीक है।
चलिए अब इस क्वेश्चन को देखो, इसमें सॉल्यूशन में देखो, ठीक है, वी हैव, ठीक है, ये तो पूरा सिंप्लीफाई मिला है, इसमें तो चांदी चांदी हो गई आप लोगों की बेटा, ठीक है। ये क्या हो गया, x square minus eight x minus eight, okay. Then क्या करना है आप लोगों को, फैमिली को ढूंढना है, इसकी फैमिली इधर मिल गई, ये मिल गया तो इसको बुला लिया इधर। माइनस फाइव एक्स की कोई फैमिली है, है उधर है, देखो माइनस में है तो उसको प्लस में बुला लिया, और ये माइनस का सेवन है इधर पे उसकी भी फैमिली है तो ये प्लस का एट आ गया इक्वल्स टू जीरो। देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर गया मतलब कि ये तो जीरो हो गया। अब माइनस फाइव एक्स में से ये एट एक्स गया तो थ्री एक्स और minus seven plus eight one equals to zero. देखो ये कहाँ से स्टैंडर्ड फॉर्म को फॉलो कर रही है, नहीं कर रही है, सेटिस्फाई कर ही नहीं रही है। तो क्या लिख सकते हैं, it is not in the form of, not in the form of a x square plus b x plus c equals to zero. तो देयरफॉर इसीलिए क्या होगा, given equation is not a quadratic, ठीक है, Quadratic Equation, ठीक है, समझ जाओ अब। अब ऐसे क्वेश्चन करना है भैया। अब आप लोगों को कहीं भी डाउट आए तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिए और फिर मैं आप लोगों को उसके डाउट को क्लियर कर दूंगा। ओके, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अब नेक्स्ट पार्ट में हम लोग थोड़े से थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन को करेंगे, ठीक। Okay, thank you, thank you so much.